मानन ये सद्धस्योगों सरकार का ये निरंतर प्रयासे की देश के जुबाओं को आपनी प्रतिभा दिखाने का उच्चित अफसर मिले सरकारी भरती हो या फिर परिखाएं सुनिये सुनिये परिखाएं किसी भी कारों से इन में रुकाबोट आए ये उचित नहीं है इन में सुचिता और पारिदर्शता बहुत जोरूरी है हाली में कुछ परिखाओं में हुई पेपल लीक की गोटाओं की निस्पोख जांच और दोसियों को कड़ी से कड़ी सजाद दिलान दिलवाने के लिए मेरी सरकार्पत की बढ़ी है हमारे पहली भी इससे पहली भी हमने देखा है कि कोई राज्यों में पेपर लीक की घटनाएं होती रही है इस पर दलियर राजनीती से उपर उठकार देश ब्यापी ठोस उपाय करने की ज़रूरों थे संसोत ने भी परिखा में होने बाली गोड़बोडियों के विरूद एक सक्त कानून बनाया है मेरी सरकार परिखारों से जुड़ी संस्ताओं उनके कामकाज के तरीके परिखा परिख्रिया सोभी में बड़ी सुधार करने की दिशा में काम कर रही है मानन्य सदस्यगन मेरी सरकार ने जुबाओं की राष्टर निर्मन में भागी दरी और बढ़ाने के लिए मेरा जुबा भारत माय भारत अभिजान की सुरुवात भी की है इसमें आप तो देड़ करोर से अधिक जुबाओं का पुंजी करोन हो चुका है इस पहल से जुबाओं में नेत्रुत्त कोसल और सेवा भावना का विजारोपन होगा आज हमारी जुबाओं को खेलों में भी आगे बनने के नई अपसर मिल रहे हैं मेरी सरकार के प्रभावी प्रयासों का परिणा में की भारत के जुबाओं की लाड़ी वोसिक मन्चो पर रेकोर्ड संख्या में मेडल्स जीत रहे हैं कुछी दिनों बाद फेरिस ऐलिम्पिक्स में भी शुरू हने बाले जा रहे हैं ऐलिम्पिक्स में देश का प्रतिनी धित्तो काने बाले हार किलाडी पर हमें गर्भ है मैं उन्हें अपनी सुब कामनाई देती हूँ इन उपलबधियों को और आगे ले जाने के लिए भारतियों ओलिम्पिक स्वंग 2036 ओलिम्पिक स्खेलोग की मेजवानी की तेयारी भी कर रही है माने नियों सदस्यगों जुलाइ की पहली तरिक से देश में भारतियों नैसंग ये ताभी लागू हो जाएगी अंग्रे जी राज में गूलामों को दोंट देने की मन सिकता थी दुर्भाग्यों से आज़ादी के उनेख दोसों को तो गूलामी के दोर की यही दोंट बेवस्ता चलती रही इसे बदलने की चर्चा उन्हें एक दोसों को से की जा रही थी लेकिन ये सहस भी मेरी सोरका नहीं करने के दिखाये है आप दोंड़ के जगा न्याय को प्राथमिकता होगी जो हमारी संभिधान की भी भावना है इन नई कानूनों से न्याय परोक्रिया में तेजी आएगी आज जो बिरेश अलग अलग छेत्रों में गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त पा रहे है तो अब ये उस दिशा में बहुत बड़ा कदम है और ये हमारे स्वतंत्रोता सिनानों की सच्चिस रधान्जली भी है मेरा सरकान ने CAA कानून के तहट स्वरार्थियों को नागरिता देना शुरू कर दिया है इससे बोटवारे सपंडित पिडित अने परिबारों के लिए स्वनमान का जिवन जिना तई हुआ है जिन परिबारों को CAA के तहट नागरिकेता मिली है मैं उनके बेहतोर भविष्टो कील कमना करती हूँ मानेनिय सद्दस्चगोन मेरी सरकार भविष्टो निर्मान के प्रयासों के साथ ही भारत के संस्कूती के बोईभोग और विरासोत को फिर से स्तापित कर रही है खाल में नालंदा इंवर्शीटी के भोव्यो केंपोस के रूप में इसमें एक नाया अध्धाय जुडा है नालंदा सिर्फ एक इंवर्शीटी मतर नहीं थी वालकि ये बैसित ग्यान केंदरो के रूप में भारत के गोरव सली अतित का प्रोमान थी मुझे विश्वा से की नेई नालंदा इन्वर्सिटी भारत को ग्लोबाल नोलेज होब बनाने में स्वहयोक सिध्ध होगी मेरी सरकर का ये प्रया से की भावी पिडियों को हजारों बोर्सों की हमारी विरासोत प्रयाणा देती है इसलिए पूरे देश में तित्थोस्तोलों को आस्ता और अध्धात्मों की केंद्रों को साजाया सोबारा जा रहा है माननिय सद्धस्योगन मेरी सरकर विकास के साथी विरासोत पर भी उतना ही गर्व करते हुए काम कर रही है विरासोत पर कर्व का ये संकल्प आज अनुसुचित जाती, अनुसुचित जनजाती, वंचित वर्व और स्वर्व समाज के गोर्व का प्रतिक बन रहा है मेरी सरकर ने भगवान बिर्शामुंडा के जनम दिवस को जनजात्यो गोर्व दिवस के रूप में मनाने की शुरुवार्ती है आप अगले बर्ष भगवान बर्शामुंडा की एक सो पचासमी जनती के पूरे देश में धुमदाम से मनाया जाएगा देश राणी दूर्गावती की पांसोई जनती को भी व्यापक स्तोर पर मना रहा है पिछले महिने ही देश ने राणी ओहिल्या भाई हलकोई की तिंसोई जनती का साल बर चलने वाला मोहस्चब भी शुरू किया है इससे पहले सरकार गुरु नानक देव जी का 550 मा और गुरु गविन्ट सिंग जी का 535 मा प्रकासपरववी दूमदाम से मना चुके हैं एक भारत चेस्ट भारत के भाव से काशी तामिल संगोमम सोराष्टो तामिल संगोमम जैसे उस्वोगों की कोईपटी भी मेरी ही सरकार ने शुरूती हैं इन आयोजोनों से हमारी नहीं पीडियों को राष्टो निर्माण की प्रणा मिलती है और राष्टो पर गोर्व का भाब और और मोजबूत होता है मानिने सदस्योगन हमारी सफलताइं हमारी साजी धरफ़ है इसलिए उन्हें अपनाने में संकोच नहीं साभीमान होना चाहिए आज अनेक सेक्टस में भारत बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहा है यह उपलब्धियां हमें हमारी प्रगोती और सफलताओं पर गर्व करने की अपार अबसर देती है जो भारत दिजिटाल पेमेंट्स के मामले में दुनिया में अच्छा प्रदर्शन करता है तो हमें गर्व हना चाहिए जो भारत के बज्यानिक चंद्रजान को चंद्रमा के दोखिनी धूर पर सफलता से उताते है तो हमें गर्व हना चाहिए जो भारोत दुनिया की सोब से तेज बड़ती एकनोमी बनता है तो हमें गौर भना चाहिए जो भारोत इतना बड़ा चुनाओ भीजान बीनत बड़ी हिंसा और और अजकता से पूरा कराए तो भी हमें गौर भना चाहिए आज बूरा विश्ञ हमें माधार डेमोक्रासी के रूप में सोनमान देता है भारोत के लोगों ने हमेशा लगतंतरों के प्रति अपना पूरा विश्वास प्रकट किया है चुनाओ से जुड़े सोंस्थाओं पर पूरा भरोसा ज़ताया है सवष्ट लकतंत्रों को बनाया रखने के लिए हमें इस बिशूस को सोहेज कर रखना है इसकी रख्या भी करना है हमें याद रखना होगा लकतंत्रिक संस्ताओं और चुनावी प्रक्रिया पर लोगों के बिश्वास को चोट पहुंचाना उसी डाल को काटना जैसे जिस पोर हम सोब बेठे हैं हमाई लगतंत्रों की विशोशनियता को खेश पहुँचाने की हार कोशिश की सामुहिक अलोचना होना चाहिए हम सोभी को ओदोर याधे जो बलट पेपर चिन लिया जाता था लूट लिया जाता था मोतदान प्रक्रिया को शुरुखित बनाने के लिए इभी एम को अपनाने का फेशला किया गया था पिछले केई दोसकों में इभी एम में सुप्रीम कोट से लेकर जनता की अधालत तो खार को सोटी को पार किया है माननिय सद्ध्योगा मैं आप सभी सद्ध्यों से अपनी कुछ और चिन्ताएं भी सजा करना चाहती हूँ मैं चाहूंगी कि आप सभी इन विशोयों पर चिन्तों मनन करके इन विशोयों पर ठोस और सुकरात्म परिणाम देश को देश आज की संचार क्रांती के यूग है मैं बिघोटन करी तक्ते लक्तंत्रों को कोमजोर करने और समाज में धरार डालने की साजी सरच रहे हैं ये तक्ते देश के भीतर भी है और देश के बाहर भी संचालित हो रहे हैं इसके द्वारा आपवा फेलाने का जोंता को ब्रोम में डालने का मिस इनफर्मेशन का सहारा लिया जा रहा है इस स्थित्ती को ऐसे ही बेर ओक टोक नहीं चलने दिया जा सकता है आज के समय में टेकनोलोजी हार दिन और उन्नोत हो रही है एसे में मानवता के बिरूत इनका गलत उपयोग बहुत घातक है भारत ने विश्व मोंच पर भी इन चिन्ताओं को प्रोकट किया है और एक गलोबाल फ्रेमवर्क की वकालत की है हम सभी का दाइत तो है कि इन प्रभूरती को रोके इस चुनती से निपरने के लिए नई राश्ते खोजे मानन ये सदस्योगन 21 सदी के इस तिसरे दोसक में आज गलोबाल ओडर एक नया सकल ले रहा है मेरी सरकर के प्रयासों से आज भारत विश्व बंधु के रूप में दुनिया को नया भरसा दे रही है मानव केंद्रित आप्रोच रखने की वज़से भारत आज किसी भी संकट के समय फार्ट, रेस्पंडर और गुलोबाल साउथ की बुलोंद आवाज बना है प्रोणा का महा संकट हो, भुकंप जेसी कोई त्रासोदी हो या फिर युद्धो की स्तितियां भारत भावनात मानवत्ता को बचाने में आगे रहा है भारत को देखने का विश्व का नजरिया कैसे बदला है, ए इताली में हुई जी सेबन समिट में भी हाम सुभी ने अनुभोब किया है भारत ने अपनी जी ट्वेंटी अध्यकता के दोरान भी विश्व को अनेक मुद्धों पर एक जूट किया है भारत के अध्यकता के दोरान ही अफरीकान उनियोन को G20 का 27 सद्धोस बनाया गया है इससे अफरीका महादीब के साथ साथ पूरे गलोबाल साउथ का भरसा मोजबूत हुआ है नेवरूट फास्ट पॉलिसी में चलते हुए भारत ने पूरोशी देशों के साथ आपने रिष्टों को मोजबूत किया है साथ पॉड़ोशी देशों के नेताओं का 9 जून को किंद्यो मौन्ति परिष्ट के सपथ ग्रहन समारों में भाग लेना मेडिश और करकी इस प्रातमिकता दोस्त आते है भारत सबका साथ सबका विकास की भवना के साथ इंडो पेसिफिक छेत्रों के देश के साथ भी सोहोजोग बढ़ा रही है पूर्भी एसिया हो या फिक मीडिल इस्ट और इउरोप मेडिश और का कोनेक्टिविटी पर बहुल बॉल दे रही है भारत के बीजोन नहीं इंडिया मीडिल इस्ट इउरोप इकनोमिक कोरिडर को आकार देना सुरू किया है ये कोरिडर 21 सोधी के सोब से बड़ी गेम चेंजर में से में एक सिध्ध होगा मानन्य सदस्वगन आने वाला कुछ महिने में भारत गणतंत्रों के रूप में पचस्त्वर्य वर्ष पुरी करने जा रहे है भारत का संबिधान बीती दोसकों में हार चुनती हार कोशोटी पर खरा उत्रा है जो संबिधान बन रहा था तो भी दुनिया में एसे तक्ते थे जो भारत के ओसफल होने की कामना कर रही थी देश में संबिधान लागू होने के बाद भी संबिधान पर अनेक बार हमले हुए है आज 27 जून है 25 जून 1905 को लागू हुआ अपातकाल संबिधान पर सिधे हमले का सोब से बड़ा और काला अच्छा था तो अब पूरे देश में हाहाकार मुझ गया था लेकिन एसी ओ संबिधानिक तक्तों पर देश ने विजोई प्राप्त करके दिखाया क्यूंकि भारत के मूल में गणतंत्रों की परंपराय रही है मेरी सरकार भी भारत के संबिधान को सिर्फ राजकाज का मढ़्धों भर नहीं बनती वालकि हमारा संबिधान जोन चेतना का हिस्सा हो इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं इसी धेव के साथ मेरी सरकान ने 26 नुबेंबर को संबिधान दिवस के रूप में मनना शुरू किया है आप भारत के उस भूभाग हमारे जम्मु कस्मिर में भी संबिधान पूरी तरह लागू हो गया है जहां आर्टिकल 370 की वज़े से स्तीतियां कुछ और थी माननिय सद्दस्योगन राष्टर की उपलबधियों के निरधारोन इस बात से होता है कि हम अपने दाईतों का निर्भोहन कितनी निष्टा से कर रहे हैं अथरे लोक्षवाक में कई नई सद्दस्योपेहली बार संग्सद्योपराणी का हिस्षा बने हैं पुराने सद्दस्यों भी नहीं उस साह के साथ आये हैं आप सुभी जानते हैं कि आज का समोय हर प्रकार से भारत के लिए बहुत अनुकूल है आने बाले बोर्षों में भारत की सरकर और संग्सद्यों का क्या नितियां बनाती हैं इस पर पूरा विश्द्यों की नजार हैं इस अनुकूल समोय का अधिक से अधिक लाप देश को मिलें एदाईत्यों सरकर के साथ साथ संग्सद्यों के हार सद्दस्यों का भी होना चाहिए पिछले दोस बोर्षों में जो रिफन्स हुई है जो नाया आत्मो विश्वास देश में आया है इससे हम विक्सित भारत बनाने के लिए नहीं गति प्राथ कर चुके हैं हामसोभी को एह हमेशा ध्यान रखना है कि विक्सित भारत का निर्मान देश के हार नागरी की आकांख्या है संकल्थ भी है इस संकल्थ की सिध्ध में अबरोद पैदा ना हो एह हामसोभी का दाइत्थ है भी कर्तव्य भी है नितियों का विरोध और संग्षोदियों कामकाज का विरोध दो भिन्यव आते हैं जोब संग्षोद सुचारू रूप से जलती है जोब इहां सोस्त चोर्चा परिचोर्चा होती है जोब दुर्गवी निर्णोई होते हैं तो लोगों का विश्वा सिर्फ सरकरी नहीं पूरी बेवस्ता पर बनता है इसलिए मुझे भरसा है कि संस्वत के पॉल पॉल का स्वधुबोजग होगा जनहीत को प्राक्तमिक्ता मिलेगा हमारे बेदों में हमारी रूसियों ने हमें कुछ नीति बानी दिये हैं जैसे कि समान मंत्र हो समीती ही समानी की प्रेरणा दिये और थाथ हम एक समान बिचार और लोख्षो लेकार एक साथ काम करें यही इस संस्वत की मूल भावना है इसलिए जो भारत तिस्री नमबर की एकनोमी बनेगा तो देश की इस सफलता में आपकी भी सोहभागीता होगी हम जो दो हजार सोताइस में आजादी की सोताब्दी का उस्षोप विक्सित भारत के रूप में मनाएंगे तो इस पिड़ी को भी स्रेयों मिलेगा आज हमारे जुबा में जो सामुर्थ है आज हमारे स्वंकुल्मे में जो निष्ठा है हमारे जो असंभव सी लगनीवली उपलोब्धियां है ये इस बात का प्रमान है कि आने वाला दोर भारत का दोर है ये सदी भारत की सदी है और इसका प्रभाप आने वली एक हज़ार बोर्ष सतोक रहे गाए आईए हम सो मिलकर पुर्णो पर्तपनिस्टा के साथ राष्टियों संकुल्पो की सिध्धी में जुट जाएं विक्षित भारत बनाए आप सुभी को मेरा बहुत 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 सुपकमना है धन्यवाद जय हीन जय भारत